हेलो दोस्तों सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरे प्यार वरा ममस्ते सबस्वाइब नियू ब्लोग की सब्सक्राइब तो आज में एक बनाओंगी और दिखाओंगी आप लोगों कैसी बने इस अपला तो मैं निकाल दूस्ता में लगा रखाए देखते हैं आप लोग बनाते मेरे मन में एक गाना यार आगया गाना क्या होना पर लास्ट के दो लाइन बोलना चाहूंगी आता कर नहीं हुआ पागजी पतेरी सबुने बांचे करमन बांचे केना धरमत सच्चा रख वालाही अमरी जगती वेगेना ना घर तेरा ना घर मेरा चिणिया रेन बसेरा एक पल होना एक पल जाना जोगी वाला पेरा माता रोए जनमे जनमे भरी बहना रोए छे मासा दिया रोए डेटी घडी को अंची करे घरी वासा काग जीपा तेरी सबने बांचे करमन बांचे केना धरमत सच्चा रख वालाही अमरी जगती वेगेना कि अन्यवाद दोस्तों रखेसला का मेरा गाना आप कमेंड में जरूर लिखना आवाज तो अच्छी नहीं है लेकिन मैं कोशिज करें तो मैं कोशिज करें अच्छा अच्छा बोलने भी कि अच्छा बांचे करें खुड़ नहीं है कि अच्छा जब करें आवाज करें तो अच्छा आव वालाहीर अच्छा आप कमें ल में जरूर कोशिज करें तो यह मेरा केचन गालन इसमें मैंने कद्दू के बीच डाले थे आओगे हैं यह और कुछ कुछ इनको बजीचे में लगाओंगे कहीं कहीं इसमें रहें दोंगे खाना बनाने का विटाइम हो गया अब बजीचे में जाने फड़क्यास प्रभी ले आते हैं खाना बनाना बनाने का विटाओंगे का विटा दो आते हैं यह मैंने दो दाके रख दिये हैं और यह है लेसुन के पत्ते इसके बनाएंगे आज चतनी और यह है पुदेना बड़ी अच्छी खुसवारी इस वे किसी पर तो नहीं आते हैं इसके तो बड़ी आरे यह चलादी मैंने कड़ाई इसमें थोड़ा जीरा हो गया अज्वेन हो गया और जख्या हो गया अलेसुन हो गया यह डाल दिया है और प्याज के पत्ते वी काटके रख दिये हैं मैंने इसको डालोंगे इसमें अथोड़ी देर तर इसको हलकी सी आच में बिना पानी के पकाऊंगे इसको आच देर तर तर यह दुड़ को डालोंगे इसको कि यह डाली में बेशन बेशन के साथ मसाले एड़ करूमीज में अब बेशन का घोल बना के अब उसमें डाल दोंगी तब तक प्याज की पत्ते पक जाएंगे अई यह चतनी की तयार करकी प्याज के लिए और यह होगी मेरी चतनी तयार चटुप्ती अब दिन का साग भी तयार हो गया प्याज की पत्तों का अगरा तो बड़े अबा के खाने में पता हैं के अप बाल प्याज के पड़े अगा की आप़े बाल दोब ढाल जार के लिए होगी झाल के अफले के रिए दू में पत्तों की चतनी का भी आसे अब दो Aside